international holidays private limited यह एक company है जो इंडिया में bhi register है और Thailand में bhi register है इंडिया और Thailand दोनों जगर register है इसका managing director मैं खुद हूँ यानि राजीयृृ। फूल Universe और यह जो विश्वाल की मेंच काम है वो है तूर को टूरीज़म को मैंच करना यानि टूर पेकज को बेचना हमारा मेंच काम है अभी हम अपना जो ठाइलैंड में हम ट्रिप मैंच करके देते हैं और आने वाले समय में हैं अलग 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 जगों पर भी trip manage करेंगे यानि दुबई वगएरा जो भी international जो भी trip होगा वो हम manage करके देंगे हमारा जो trip आता है वो trip आता है 44,999 रुपय का 44,999 रुपय का हमारा trip आता है जिसमें हम Thailand का पूरा trip देते हैं लेकिन अगर जिसके पास भी ये 44,999 रुपय एक बार में नहीं है तो वो क्या करता है वो हमसे मात्र 1500 रुपय प्लस GST देता है यानि टोटल होता है 1770 रुपय 1770 रुपय देता है और वो हमारे plan में इंटर कर जाता है यानि ये product based plan नहीं है ये service based plan है जैसे ही आप 1770 रुपय देते हैं आप हमारा हो जाते हैं member जैसे ही आप हमारे member बनते हैं तो आपको 4 चीजें मिलती है पहला मिलता है आपको lifetime की membership lifetime की membership दूसरी मिलती है जब भी हमारा package आप कभी किसी third party को बेचेंगे तो 10% का हमेशा के लिए आपको discount मिलेगा यानि 45,000 का 10% यानि 4500 रुपय आपको 10% का discount मिलेगा जब भी आप दूसरे को ये plan बेचेंगे ये package बेचेंगे तीसरा 2499 रुपय का आपको discount मिल जाएगा जब भी आप हमारा package यूज करेंगे तो आप 2499 रुपय कम देंगे यानि 45,000 की जगा आप 45,000 रुपय ही देंगे हमें और ये 2500 रुपय 2499 रुपय का आपको discount मिल जाएगा चौथा जो सबसे महत्पूर्ण चीज मिलेगा वो ये होगा कि हम अपने जितने भी हमारे यहां membership लेते हैं लोग हम worldwide cycle में हम उनकी entry दे देते हैं worldwide cycle में हम आपको entry दे देंगे और इस entry से आपको फाइदा ये होगा कि ये cycle अगले 36 महीने में ये आपको कम से कम 13 करोड रुपय देने में ये cycle सक्षम है अब ये कैसे होगा ये कमाल आएए जानते हैं ये बहुत ही scientific और बहुत ही calculated plan है इस plan में कहीं भी आपको ये नहीं लगेगा कि यहाँ पर कुछ आपको फर्जी चीज बताई जा रही है या कुछ ऐसा ऐसा चीज आपको बताया जा रहा है जो impossible है जो नहीं हो सकता बहुत आसान और बहुत ही सांदार plan है ये plan US में एक company है जो इसको अपने surrounding में करती है और उस plan को यहाँ पर Indian culture के हिसाब से Indian mentality के हिसाब से इसको copy किया गया है दूसरी चीज इस plan के बारे में मैं आपको एक चीज और बता दूँ ये plan हम लोग का खुद का बनाया हुआ है और हम इसका software इसके apps इसके applications इसके server हमारे खुद के सारी की सारी चीज़े हमारी खुद की है इस पर किसी का जोड़ जबर जस्ती नहीं है यहाँ A to Z चीज़ों पर एक अधिकार अपना है VGF Club company का है हम किसी को hire नहीं करते हम कहीं से किसी दूसरी third party company से हम अपना software नहीं बनवाते है हमारा software हम खुद बनाते हैं हमारे पास पूरी developers की team है वो team यह पूरे software को manage करती है 24 hour इसमें हम आपको service provide करते है है किसी भी तरह की कोई भी problem आती है हम तो उसको तुरं सौट आउट करते है आए जैसे ही आप हमारा 1770 रुपए देते हैं यानि 1500 प्लस GST देते हैं तो एक्चुली यह company करती क्या है यह company कहती है कि चुकि यह company legal है इसलिए आप हमारे पैसे के lane देन को हम आपको legal way में देते हैं आप हमारे company को देते हैं account में देते हैं या credit card, debit card और net banking से आप हमें देते हैं हम आपको बजापता एक receipt देते हैं आपके mail id पे यह receipt चला जाता है और बजापता वो एक invoice होता है, sale invoice जिसको बोलते हैं वो invoice आपको चला जाता है अब आईए, अब मैं बताता हूँ आगे का plan क्या है आगे का plan यह है कि जैसे ही आप 1770 रुपया हमें देते हैं तो यह 1770 रुपया फिर return company आपके application पे यह 1770 रुपया आपके application पे digital money बना के और डाल देती है अब आपको चुकी यह जो business है वो crowdfunding base पे बनाया गया है इसलिए आपको इस 1500 रुपय को अपने हातों से 1770 में 270 आपका GST चला गया, 270 इसमें से GST चला गया अब बचा 1500 इस 1500 रुपय को आपको अपने हातों से कुछ लोगों को भेजना होता है किसको किसको भेजना होता है आए जानते हैं सबसे पहले इस 1500 में से 100 रुपय आपको अपने sponsor को भेजना होता है यानि जिस बेक्ति ने आपको refer किया है, जिसने आपको sponsor किया है, उस sponsor को इस 1500 रुपए में से 100 रुपए भेजना होता है, बचता है 1400 रुपए, 1400 रुपए में से फिर 200 रुपए आपको अपने sponsor के sponsor, sponsor के sponsor यानि 36 लेवल तक उपर अपलाइन में भेजना होता है, उसमें अब ज इसरा आपको 700 रुपया आपको कलब में भेजना होता है और बचा फिर चोथा 500 रुपया वो आपको CMC में भेजना होता है तो आए आप एक प्रकार का साइकल है कलब एक प्रकार का साइकल बनाय गया है जिसको हम 6 साइकल में बांटे हुए हैं 6 कलब हमने बना रखा है पूरी कंपनी ने 6 कलब बना रखा है कलब A, कलब B, कलब C, कलब D, कलब E, कलब F जैसे ही आप 700 रुपए कलब A में पहले से जो ब्विक्ति होता है वो हो सकता है आप उसको जानते हों हो सकता है वो आप उसको न जानते हों लेकिन आपको कलब A वाले बेक्ति को 700 रुपए देने होते हैं जैसे ही आप 700 रुपए कलब A वाले बेक्ति को देते हैं यह 700 रुपय जैसे ही आप देते हैं तो आपको पूरे भारत से पूरी कंपनी से कोई भी जिसको आप जानते हों जिसको आप नहीं जानते हों दो लोग और आपको 7700 रुपय देते हैं और आपको आजाता है 1400 रुपय जब आपको 1400 रुपय आजाता है तो उस 1400 रुपय में से आपको कलब B में अपने आपको अपग्रेड करना होता है और आप 900 रुपय उस 1400 रुपय में से 900 रुपय आप कलब B में भेज देते हैं और कलब B में जब आप 900 भेज देते हैं तो 1400 में से 900 चला जाता है तो बच जाता है 500 इस 500 रुपया को आप तुरंट विड्रॉ मार लेते हैं और आपके ATM में पैसा तुर्ण ट्रांसफर हो जाता है विदिन दो सेकंड दो सेकंड में आप रात को दो बजे भी पैसा अपने खाते में ले सकते हैं अब चुकि इस में से 900 रुपया जैसे ही आप देते हैं तो आप भी कलब भी में आ जाते हैं अब 900 रुपया में से आप इस 3600 रुपय में से 2000 रुपय आगे की कलब में भेज देते हैं और बाकी का 1600 रुपय आप अपना विद्डॉव मार लेते हैं अब 2000 रुपय अब आपको टोटल आठ लोग 22,000 भेजते हैं आपके बास आता है 16,000 16,000 में से आप क्या करते हैं 10,000 रुपया आगे की 10,000 रुपय देते हैं तो आपको आता है टोटल 1,60,000 रुपया 1,60,000 में आप 1,00,000 रुपया आगे भेज देते हैं और बाकी का 60,000 आप तुरंद विद्डॉव मार लेते हैं उसके बाद अब 1,00,000 रुपया अब आपको 32 आदमी एक एक लाक रुपया भेजता है आपके पास आता है टोटल 32,000 रुपया अब आपको 64 आदमी देता है तो टोटल आपको आता है 12,00,000 रुपया 12,00,000 रुपया आप चुकी इसके आगे कोई कलब नहीं है इसलिए अब ये पैसा आपको किसी को नहीं भेजना होता है ये टोटल पैसा आप विद्डॉव मार लेते ह तो जो आपकी टोटल आमदनी होती है वो होती है 12,92,6,100 रुपया ये आपकी टोटल आमदनी कलब से हो जाती है जो की पूरी तरह से कैलकुलेटेड है और ये आपको आएगा ही आएगा बसरते ये अगर आपने इस सिस्टम में इंट्री ले ली है तो आप ये मान के कि आप 12,92,000,000 रुपय के मालिक हैं लेकिन अब ये निर्भर करता है कि ये चलेगा सिस्टम कैसे तो इस 12,92,000,000 रुपय पाने के लिए आपको सिर्फ एक ही आपके पास रूल है एक ही नियम है कि आपको अपने नीचे दो नए लोगों को लाना होता है जैसे ही आप दो न लोगों को अपने फ्रंट लेग में लगा सकते हैं लेकिन दो लोगों को लाना मॉस्ट इंपोर्टेंट है अगर आप दो लोगों को नहीं लाते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपका विड्रॉन नहीं लगेगा यानि दो लोगों को लाना इंपोर्टेंट है इस बिजन इस तरह से आपका network बनता है और ये cycle जैसे ही अगले 19 से 20 महीने चलता है तो आप इस level तक पहुँच जाते हैं, ये पूरी तरह से calculated plan है, अब आईए उसके बाद उसके बाद आता है CMC, company ने कहा कि हम CMC जानने से पहले हम जान लेते हैं कि company क्या गरती है, company एक और income देती है जि जिसको हम matching income भी बोल सकते हैं, जिसको हम binary भी बोल सकते हैं, इसमें क्या करती है, company कहती है कि आप होते हैं और आप जैसे ही तीन sponsor करते हैं, यानि दो तो आपको करना ही है और एक extra जैसे ही करते हैं, तो extra करने के बाद आप जो है, आपको 200 रुपय की binary आनी शुरू हो जाती ह और ये आपको हर 8 घंटे में आपको 500 रुपय आता है, यानि 24 घंटे में 1500 रुपया महीने का 45,000 रुपया रोज का 45,000 रुपया महीने का आपको एक ID पे capping होती है, अब आईए जानते हैं CMC, इस business का सबसे महतपूर्ण और सबसे जबर्ज़स्त पहलू है CMC, CMC एक ऐसा system है, जो एक बेक्ती को अमीर बनाने की guarantee लेता है, CMC का मतलब होता है company millionaire club, यानि करोड़पतियों का एक club बनाये गया है, कि इस club में एक बार जो भी leader entry मार देता है, वो भविश्य में करोड़पती बनेगा बनेगा इस बात की उसकी guarantee हो जाती है, कैसे? company कहती है, कि हमारे यहाँ जितनी भी joining आएगी, उस सारे joining से हम 500 रुपया, यानि यहाँ से देखिए आप 700, 200, 900 और 100, 1000, 1000 रुपया आपने यहाँ तक बाट दिया, system में, अब बच गया 500, यह 500 रुपया जो है, यह company कहती है, कि हम क्या करते हैं, जितनी भी हमारी company में, calendar month एक तारिक से लेके, और 31 तारिक तक या 30 तारिक तक, जितनी भी ID आती है, हम 500 रुपया पर ID, cmc club में डालते चले जाते हैं, माल लीजिए कि company में 10,000 ID आती है, 10,000 ID जब आती है, तो उसमें 500 से जब आप गुना करेंगे, तो होता है 50 लाग, अब ये 50 लाग रुपया, cmc club में, ये 50 लाग रुपय, cmc club में इकठा हो गया, जैसे कि आपको दिखता रहेगा, आपको सामने दिखता रहता है, कि cmc club में एक भी entry आती है, तो 500 रुपया उसमें पढ़ जाता है, जब भी आप अपना application खोलते हैं, तो वहाँ पर आपको ब दिखता रहता है, कि हमारा cmc में इस महीने इतना इकठा हो गया है, और अभी तक कितना total बढ़ चुका है, वो भी आपको दिखता रहता है, तो अब मान लीजे 50 लाग रुपया वहाँ जमा हो गया, अब वो 50 लाग रुपया सब को दिख रहा है, लेकिन सवाल है कि ये मिले जिसके ग्रुप में 200 की टीम बनेगी, यानि जो भी बेखती के ग्रुप में 200 की टीम बन जाती है, वो इस पैसे का हकदार हो जाता है, एक ग्रुप में 100 लोग, 100 आईडी आती है, और बाकी के सारे ग्रुप मिलाके 100 आईडी आती है, तो आप इस cmc के हकदार हो जाते हैं, यानि आपकी टीम में अगर 200 ID आ गई, 200 की टीम आपने बना ली तो आप इस CMC के हकदार हो जाते हैं, ये 50 लाख रुपया आपको मिल जाएगा, अब सवाल ये उठता है कि अगर 2 लोग ने बना लिया तो क्या होगा, तो सिंपल सी चीज है कि ये 50 लाख दो लोगों में डिव मुचेंगे, वो सारा पैसा उनमें बराबर बराबर हिस्सों में बट जाएगा, ये इस प्लैन का सबसे खुबसूरत पहलू है, माल लिजे कि उस महीने, जिस महीने 50 लाख रुपया यहां जमा हुआ, ये 50 लाख हमने 10,000 ID पर दिखाया, यहां पर जिस दिन 50,000 ID होगी, 1,000 ID होगी, तो यहां 50 करोड रुपय भी होंगे, ये इस बात की गरेंटी है, और वो आपको दिखता रहेगा, तो वो जो भी 50 लाख, 5 करोड या 50 करोड जो भी इकठा होगा वहां, उस पर आपका अधिकार है, आपकी टीम अगर 200 की बनती है, तो आप इस 50,000, 50 लाख और 5 करो 200 लोगों का अगर टीम को जोड़ें, तो लगबग 3,50,000, 3,70,000 का बिजनस हुआ, टोटल अगर जोड़ने तो, अगर GST हटा दे तो 3,00,000 का बिजनस हुआ, यानि एक ऐसा प्लान जिसमें 3,00,000 रुपय का बिजनस करने के बाद, आप चाहें, आप हो सकता है कि आपका उस महिने का चेक 20,00,000 रुपया का भी बन जाए, यानि एक ऐसा प्लान है, यानि एक ऐसा प्लान जिसमें 3,00,000 का बिजनस करके और चांस है कि आप 30,00,000 का भी चेक उठा सकते हैं, ये इतना जबर्जस्त और डाइनामिक प्लान है, लेकिन हम सबसे अगर कम जोड़ते हैं, त तो ये 200 ID से 500 रुपया निकल के और आता है आपको आपके पास यानि एक लाख रुपया का चेक, आपका कम से कम बनेगा बनेगा इस बात की गरेंटी है, कि अगर 200 की टीम आती है, तो 500 रुपया पर ID आपकी, अभी हमारे बहुत ऐसे लीडर्स हैं, जो सेटिंग मांगते है हो सकता है, आप भी किसी को प्लान दिखा है, या कोई लीडर हो तो वो सेटिंग मांगता है, तो ठीक है, उसको समझ लीजिए कि ये सेटिंग ही है, 1500 के प्लान में 500 रुपया की सेटिंग आप किसी को भी प्लान दिखाते है वक्त, कोई लीडर आपसे अगर ऐसा कहता है, कि तो आप उसको ये बता सकते हैं कि देख 200 की team तुमारी अगर तुम target पूरा कर देते हो 200 की team तुमारी बन जाती है तो 1000 रुपय के plan में 500 रुपय की setting तेरी हो सकती है ये इस plan की खुबसूरती है और ना केवल तुमारे team से बलकि पूरी company के team से पूरी company के ID से 500 रुपय पर ID company ने उसके बाद company ने क्या किया कि इस जितने भी आपकी CMC उठेगी उस CMC से 25% उठाके और WTC में डालती है WTC क्या World Tour Club World Tour Club में जो ये 25% पैसा आता है इस 25% में company अपना management चलाती है अपना meeting seminar का खर्चा निकालती है उसके बाद अपना पूरा software maintenance का खर्चा निकालती है और आपको जो भी हमारे CMC achievers होते हैं जो भी इसके level को cross करते चले जाते हैं उन लोगों को ये पूरी दुनिया का पूरे world का लगबग 18 country का ये पूरा trip कराती है और इसका सिलसिलवार अगर आप अपने application जो आपने डाउनलोड किया है उससे आप इसका PDF डाउनलोड करेंग तो उसमें ये जो भी चीजें हमने बताई हैं वो पूरे आकड़े के साथ उसमें दिया हुआ है और आपको Malaysia से लेके, Thailand से लेके, New York से लेके और Sydney वगएरा वगएरा, London, Paris हर जगा आपको ये CMC में complete trip देती है ये हमारा एक plan है जो बहुत ही simple और बहुत ही सापसुत्रा बहुत ही सांदार plan है अब आईए कुछ लोगों का सवाल होगा कि सर ये plan जो है आपका ये plan लीगल है कि नहीं सर ये 100% लीगल प्लान है क्योंकि हम एक service based company है हम जो भी पैसा आप देते हैं हम उसका आपको sale invoice देते हैं उस पे GST हम काटते हैं और GST काटके और government को हम जमा करते हैं पहली चीज़ पहला दूसरा जो इस company को operate कर रहे हैं यानि मैं राजी उजैसवाल मेरे पास लगबग 20 साल का अनुभव है network industry का और मैं मानता हूँ कि मैंने network industry में PhD कर रखी है मेरे पास network industry मेरा sock है मैं इसको proper एक networker की तरह से एक professional networker की तरह से मैं इस business को चलाता हूँ करता हूँ तीसरा कि इस business में कोई भी unwanted calculation नहीं है कि कल होके इसका calculation फेल हो जाए और company को बंद कर देना पड़े ऐसा कोई calculation नहीं है चौथी यह सब मैं आपको advantage बता रहा हूँ और आपको सारी चीजों की खबर होती है यानि और पांचवा और सबसे जबर जस चीज की यह leader friendly plan है यह leader friendly plan है leader friendly plan का मतलब यह हुआ कि इस plan को leader ही operate कर रहे हैं leader ही चला रहे हैं company मेरा जो मानना है मैंने अपने network marketing industry के life में मैंने यह चीज देखा कि एक business जो है वो leader कितने मर मर के उसकी team बिचारा कितना मेहनत करके और market से ID उठाता है पैसा उठाता है और वो लाके company को दे देता है और क्या होता है कि company उस पैसे पर अधिकार company जमा लेती है और उसको कभी कभी उसको commission मिलता है कभी नहीं मिलता है कभी कुछ होता है कभी गरबर हो जाता है और company भाग जाती है लेकिन हमारा मानना है मेरा मानना है कि अगर leader अगर leader market से ID उठा रहा है या उसकी team को motivate करके वो team खड़ी कर रहा है तो उसके साथ दो तीन चीजें सबसे जरूरी है जो होनी चाहिए पहला उसको जो वो network बना रहा है वो network उसका आजीवन का network बनना चाहिए यानि उसको बार बार company shift करने की जरूरत ना पड़े कुछ ऐसा network उसका बने ताकि एक बात जिन्दिगी में network बनाए और उस network से और उसके आने वाली PDV पैसा कमाई ये पहला चीज इस company में आपको मिलेगा दूसरा कि अगर networker या कोई leader market से महनत करके इतनी अपनी खून पसीने एक करके अगर वो पैसा market को market से उठाता है लाता है ID लगाता है तो उस ID पर पूरा का पूरा अधिकार उस leader का होना चाहिए उस पैसे पर उस आये हुए value पे total अधिकार leader का होना चाहिए ना कि company का होना चाहिए यानि इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ कि ये leader friendly plan है leader का अधिकार होना चाहिए अब रही बात कि company कैसे चलेगी तो leader जब पैसा कमाएगा तो वो खुद company को देगा कि आप low और sir company चलाओ कोई भी changes नहीं होगा और अगले 20-25 साल तक इस company में कोई भी छेड़ चाड़ नहीं होगा ये smoothly चलता रहेगा हम लोगों का काम केवल इसके application को maintain करना और payment system को payment gateway को सही सड़ाका रखना बाकी सारी चीजें leader के हाथ में हैं इस company का तो यही हमारा plan है बाकी अगर किसी भी तरह कि कोई भी जरूरत पड़े तो आप अपने appliance से संपर्क करिए आपको कोई भी चीज अगर समझ ना आए तो आप अपने appliance से discuss करिए अगर आपके appliance आपको संतुष नहीं कर पाते हैं तो निश्चित रूप से आप company के जो हमारे marketing executive है जो plan को display करते हैं उनके साथ आप संपर्क करें अगर उनसे भी बात नहीं बनती है तो आप जरूर मुझे call करें अपने appliance से अपना number मेरा number ले लें मुझे call करें मैं पूरा आपको satisfy करूँगा ये इसका plan है बाकी के जो भी चीजे हैं आप company को mail कर सकते हैं company के number पे आप call कर सकते हैं और ये plan जो है बस यही इसका plan है बड़ा simple सा plan है और बहुत ही genuine plan है आईए मिलके अपनी सफलता इस plan में सुनिश्चित करते हैं और अपने सफलता को अपनी सफलता भी लेते हैं और अपने team की भी सफलता इस plan के पैद करवाते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपने इस plan को झाल झाल झाल